प्रभु की स्तुति हो, स्वागत है प्रियो भाईयों हम लोग परमेशुर का संतान है आज हम लोग यहाँ पे है क्योंकि पवित्र आत्मा हमें आगवाई करता है आपको जानना बहुत जरूरी है कि हम लोग का आत्मा प्रत्यक दीन पर मेशुर का वचन को दलास करता है इसलिए आईए हम लोग प्रभु का वचन को ध्यान करे ध्यान के माध्यम से हम लोग अपने आत्मा को पवित्र वचन से तुरुप्त करे रोमियो छे अध्याय का तेस क्यूंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यू है परन्तु परमेशर का बरदान हमारे प्रभ मसी येशु में अनम्त जीवन है रोमियो छे अध्याय का तेस क्यूंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यू है परन्तु परमेशर का बरदान हमारे प्रभ मसी येशु में अनम्त जीवन है रोमियो छे अध्याय का तेस क्यूंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यू है परन्तु परमेशर का बरदान हमारे प्रभ मसी येशु में अनम्त जीवन है रोमियो छे अध्याय का तेस क्यूंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यू है परन्तु परमेशर का बरदान हमारे प्रभ मसी येशु में अनम्त जीवन है परमेशर का महिमा हो बरदान हम लोग एक पेड़ के समान है जो की नदी के किनारे लगाए गए हैं जो सेही समय में फ़लाता है जिसका पता कभी मुच्छाता नहीं है और वो जो कुछ करे उसमें सफल होते है परमेशर का मेचन हमें संभालता है ये हमें शुत्र करता है ये हमें शामतना देता है ये हमें शक्ती देता है ये हमारे आत्मी पढ़ूती करता है ये हमें जीवन देता है ये हमारे पाप के विरुद लडाई करता है ये हमें और हमारे परिवार में आस इसको लेकर आता है आमेन